मेरी यूटूब फैमिली मेरे यूटूब चैनल में आज सभी का बहुत बहुत श्वागत है आज एक नई रेश्पी के साथ हाजिर हूँ तो आज बनाते हैं बैंगन की कुछ धमाकेदार रेश्पी जो की बहुत जादा टेस्टी लगती है खाने में भी और देखने में भी बहुत जादे अच्छी लगती है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं तो यहां पर ले लिया है मैंने दो वेंगन तो दो वेंगन को इस तरीके से मैंने धो किशाफ कर लिया था और इसका आंगे का जो यह छोटे-छोटे इसका यह होते हैं ना आंगे जो इसके उसमें रहते है और इसे छीख दीर हम सारे बैंगनों को अच्साओं क्यों हैं अर अब क्या करना है कि इसको अilotुजा सzung services कोशने के आपकोस पीस स बना लेना है तो सारे बैंगनों को इस तरीके से आप पीस में कट कर लेंगे, बहुत आसानी से कट हो जाते हैं, ज्यादा इसमें दिक्कत नहीं होती है, बहुत आसानी से कट जाते हैं, इसी तरीके से आप 6, 7, 8 जितना भी आप से कट लगे, आप इस तरह के से बारीक बारीक कट कर लेजिए, देखी ये तूटने ना पाए, आरा तो आप इसी तरीके से कट कर लेना है इसको भी कट कर लेंगे और फिर यहां आप नया प्रोसेस क्या है कि देखिए इसमें क्या करनेंगे हैं बेशन लेंगे आधी छ मजह हली पाउडर में और लाल मिर्षटब कर लाओडर इहां नमा की साथ मेंहीं जाता है धनिया पत्ता डाल यहां पीके संदेगके ओल्फboardsया इससे जोह स्वाध में वह बहुत जादा कभी पकोड़ी ऑकड़ी बनाते हैं और डालते हैं तो देखते हैं कितना जाता है तो तज़सन स्कते हैं कि chyba अब डाल सकते और इसे हम क्या करेंगे आप दैंटा लेंग अचा अच्छह तरीके से वैशते से डौक को हम आच्छे तरीके से फेट लेंगे जो है पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही डालना है एक ही बार डाल देंगे तो पत्ता चला कि हमारा जो गोल है वो पतला हो जाएगा तो हमें अंदाजा नहीं चलेगा तो इससे हम क्या करेंगे कि हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और फेटते रहेंगे तो देखिए एक से दो म तो यहां फेट लिया है मैंने फेटने के बाद जो फेटने के भाड आ देखिए एक इस तरीके से धेख है को अच्छे से होगा इस Lutheriger करने का अब यहां पर कड़ाय चेड़ा दिया था मैंने तेल गरम होने के लिए तो तेल लमसम हमारा गरम हऊचुका है जातेल सकते अंच आज यब काई शाहना बीग करेंगे तो यह जल्द तो झाएंगे तो यह अच्छे आपको हल्क आच से ने करेंगे बहुत tasty लगते हैं तो देखिए एक बैच जो है हमारा तयार हो गया है दूसरा बैच टाल कैसे ही हम fry कर लेंगे अच्छे तरीके से देखिए कितना प्यारा कलर आया है बैंगनों का और कोई नहीं कह सकता है यह बैंगन है क्या है पता ही नहीं चल रहा है तो इसी तरीके से हम सारे बैंगन फ्राई कर लेंगे तो चलिए अब मसाले की त्यारी करते हैं हमारा बैंगन लंसम फ्राई हो चुका है तो यहां पे हम मसाला बनाएंगे मसाला बनाने के लिए देखिए यहां पे तो पहले प्याज रिये ले लिए हुए टमाटर और टमाटर को कट कर लेंगे तीन टमाटर लेहूं है ज्यादा नहीं लेना है ज्यादा अगर खट्टा भी मसाला बन जाता है तो बैंगन और आलू की सबजी होते हैं तो वह एकसप्ट कर लेता लेकिन बैंगन वगरा में कम ही रखना चाहिए और ये जो है हमारा प्याज एक प्याज है मीडियम साइज का यह इसमें जाएगा तीन हडी मिरच और कुछ लहसन की कलियां और इसमें अद्रक का टुकड़ा और फिर इसमें हम डालेंगे दो लाल मिरच और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ता तो धनिया पत्ते से जो है ना हमारे यह जो रिंश्पी बना रहे हैं इसका जो टेश्ट है वो बढ़ी आएंगा मसाले का तो इसलिए धनिया पत्ता मैंने डाला है Соर दिया है corona तो यहां पर त्यार हो गया है अब देखिए यहां पर चढ़ा दिया है मैंने कड़ाई कड़ाई में एक से दो चमद तेल जीरा और दो लाल मिरच और एक जो है प्याज तो इसको हम अच्छे तरीके से भून लें जैसे नॉर्मली सब्जी बनाते हैं इसी तरीके से हम इसे अ सुनहरा कर लेंगे प्याज को तो देखिए प्याज को जीतना सुनहरा करेंगे उतनी ही सब्जी के हमारे जो है टेस्ट जो है बढ़िया बनके आएगा तो यह हमारा प्याज लमसम होग चुका है एक मिनट और इसको करते हैं सुनहरा तो देखिए यहां पर आप प्याज हम तो अब इसमें हम मिस्ASSाल डालेंगे जो मसालणा हमने प्यूरीजश बना रहे थी यह हमने इसमें डाल दिया है पहले हमने मसाला नहीं डाला है temमने शुरूश credential मैं कए उसमें आथा चम़च्विडी पौड़र डालेंगे गरम मसाला अच्छी तरीके से भून चुके हैं अब इसमें डालेंगे पानी और इसे खोला देंगे जैसे नौर्मली सब्जी खोलाते हैं और यह जो बनाई थी बैंगन का यह जाल देंगे इसमें और देखिए दो से पांच मिनट बनाने के बाद हमारे सब्जी फर्फेक्ट बन करते है आई वह वीडियो अच्छी लगयों तो लाइक सब्सक्राइब से रजरू